July 2022 part one current affairs में आपका स्वागत है। चैनल का नाम है studywithrashmi। तो चलिए current affairs देखते हैं। Space news July part one में आज हम लोग देखेंगे नासा का कैपस्टोन मिशन। ये मिशन मून के लिए स्टार्ट किया गया था और कैपस्टोन मिशन के अंतर्गत नासा ने न्यूजीलैंड से अपना सैटेलाइट लॉन्च किया। Nasa Capstone क्या है थोड़ा डिटेल में जानते हैं। कैपस्टोन एक्चुअली नासा का एक नेविगेशन सॉफ्टवेयर है जो कि लॉन्च किया गया है न्यूजीलैंड से। वो अलाउ करेगा फ्यूचर स्पेसक्राफ्ट को लोकेशन बताने में। देखिए, कैपस्टोन का फुल फॉर्म होता है सीस लूनर ऑटोनोमस पोजिशनिंग सिस्टम, यानी कि ये क्या है, एक नेविगेशन सॉफ्टवेयर है जो कि हेल्प करेगा स्पेसक्राफ्ट को लोकेशन बताने में। एक्चुअली क्या था, अभी तक अर्थ बेस्ड ट्रैकिंग होती थी, यानी अर्थ से डेटा भेजा जाता था और उन्हें इन्फॉर्म किया जाता था कि उनका लोकेशन कहाँ है। नासा ने कैपस्टोन से एक रिवोल्यूशन लाएगा और अब क्या होगा, स्पेस में ही उन्हें बता दिया जाएगा कि उनका लोकेशन कहाँ पे है। तो एक ट्रैकिंग है, लोकेशन ट्रैकिंग सिस्टम लॉन्च किया जा रहा है कैपस्टोन नासा के द्वारा। नासा स्पेस स्टेशन ने अभी हाल में लॉन्च किया है अपना स्पेस स्टेशन। नासा ने लॉन्च किया है गेटवे नाम का अपना स्पेस स्टेशन लूनर सरफेस पे। स्पेस स्टेशन से क्या होगा कि एस्ट्रोनॉट को हेल्प मिलेगी और एक अकोमोडेशन सिस्टम मिलेगा। एक प्रॉपर स्पेस स्टेशन बनाया जा रहा है नासा के द्वारा जिसका नाम है गेटवे, और ये बनाया जा रहा है लूनर सरफेस यानी कि मून के पास। तो ध्यान रखें। आगे बढ़ते हैं। इसरो काफ़ी न्यूज़ में था। इसरो ने लॉन्च किया है पीएसएलवी एक्सपेरिमेंटल मॉडल जिसका नाम है पोयम। ये काफ़ी न्यूज़ में था पोयम। पोयम के अंतर्गत इसरो ने three Singaporean satellite precise orbit India में भेजा है, यानी कि इंडिया से तीन सिंगापुरियन सैटेलाइट लॉन्च किया गया है इसरो के द्वारा। किस व्हीकल से? पीएसएलवी एक्सपेरिमेंटल मॉड्यूल से। ठीक है, इसका नाम पीएसएलवी सी फिफ्टी थ्री है, ध्यान रखें पीएसएलवी थ्री।
PSLV C fifty three. PSLV is a four stage rocket where the three stage will be fall back to ocean and the final stage after launching the satellite into orbit ends up in the space. यानी ये चार फेज़ में आएगा, जिसमें से तीन फेज़ जो है वो ओशन में गिर जाएंगे, लेकिन जो चौथा फेज़ होगा उसमें सैटेलाइट ईजली स्पेस में पहुंच जाएगा। इस मिशन का नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पोयम, यानी PSLV orbital, orbital experimental module. POEM will launch will carry six payload. इसमें छः पेलोड है जिसपे काम स्टार्ट हो गया है। दो पेलोड बनाया जा रहा है इंडिया के स्टार्टअप कंपनी दिगंतरा एंड ध्रुवा के द्वारा। दिगंतरा और ध्रुवा को अभी हाल में इन स्पेस सर्टिफिकेट भी दिया गया था। पोएम का इस्तेमाल किया जाएगा navigation guidance and control system में। पोएम जो है वो सोलर पैनल के थ्रू पेलोड्स बनाए जा रहे हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। POEM will carry six payloads, two from India space startup Digantara and Dhruva. POEM actually will help navigation, guidance and control system, and POEM will drive solar panel. International news में बहुत ही बड़ी न्यूज़ आई, जापान के प्राइम मिनिस्टर को एसेसिनेट किया गया है, शूट आउट किया गया है गनमैन के द्वारा। शिंजो एबे जो कि प्राइम मिनिस्टर थे जापान के। इंडिया और जापान के रिलेशन काफ़ी स्ट्रॉन्ग हुई थी इनके टाइम में। ये एक ऐसे प्राइम मिनिस्टर थे जापान के जो कि लॉन्गेस्ट सर्विंग प्राइम मिनिस्टर थे। इनका मनमोहन सिंह के साथ भी बहुत अच्छी फ्रेंडशिप थी और इंडिया और जापान के रिलेशनशिप बहुत अच्छी है। इनको माना जाता है आर्किटेक्ट ऑफ क्वाड समिट। जी हाँ, क्वाड ग्रुप जो कि चार कंट्री का ग्रुप है, उसके मेन फाउंडर जो थे वो शिंजो एबे थे। इन्हीं के कॉन्सेप्ट पे बनाया गया था। शिंजो एबे 2021 में काफ़ी छाए हुए थे क्योंकि इनको दिया गया था पद्म विभूषण इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, जो कि एक हाईएस्ट ऑनर अवार्ड है। शिंजो एबे को दिया गया था 2021 में पद्म विभूषण। साथ में शिंजो एबे जाने जाते हैं एबे इकोनॉमिक्स के लिए। एबे इकोनॉमिक्स एक थ्योरी है जो कि शिंजो एबे ने दिया था। इसके अंतर्गत मॉनेटरी पॉलिसी डिटरमाइन की जाती है। इसमें बताया गया था कि flexible economical and physical policy होनी चाहिए, यानी प्राइवेट सेक्टर का पूरा इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए और तभी किसी कंट्री में डेवलपमेंट हो सकता है, यानी मिक्स्ड इकॉनमी की बात की जा रही है। साथ में इन्होंने जापान में सेल्फ डिफेंस रोल लाया। डिफेंस सेक्टर में जापान में काफ़ी कम इन्वेस्टमेंट किया जाता है क्योंकि जापान जो है वो बिल्कुल अगेंस्ट है वॉर के और न्यूक्लियर वेपन के। लेकिन शिंजो एबे ने फोकस किया कि सेल्फ डिफेंस होना बहुत इम्पॉर्टेंट है। ये भी बताना चाहूँगी कि इंडिया का जो एक बहुत इम्पॉर्टेंट प्रोग्राम है Ahmedabad to Mumbai bullet train, जो कि हमारा सपना है, उसमें जापान हमारी बहुत हेल्प कर रहा है। इनफैक्ट वन लाख करोड़ का फिनांस भी जापान कर रहा है। एक हमारे बीच में डील हुई है Ahmedabad to Mumbai bullet train का, जिसका कॉस्ट है रुपीज़ वन लाख करोड़। ये जो पूरा बुलेट ट्रेन है वो 505 किलोमीटर प्रपोज्ड प्रोजेक्ट है जिस पे काम चल रहा है।